नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम कपिल सिक्का है। स्वागत है आपका study iq एजुकेशन प्लेटफॉर्म में। आज हम एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक पे चर्चा करने जा रहे हैं। यूजुअली आप इसमें बहुत कंफ्यूज रहते हैं कि कोई distinguished jurist जो है वो अपॉइंट नहीं हुआ आज तक Supreme Court में, ऐसा ही है ना? लेकिन नहीं, आप बोलेंगे नहीं सर, बहुत सारे ऐसे जजेस हैं जिनका अपॉइंटमेंट हुआ है। जैसे मैं आपको नाम बताऊं तो ऐसे काफ़ी जजेस हैं जिनका अपॉइंटमेंट हाल ही में आपने देखा, नौ कहा जाता है कि जजेस जो distinguished jurist की उसमें आते हैं कैटेगरी में। लेकिन आज हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे कि क्यों वो distinguished jurist नहीं हैं और वो क्यों बार से बेंच पे आए थे। तो चर्चा शुरू करते हैं। जैसे कि आप देख रहे हैं कि इस बारे में 2015 में भी जब एनजेसी लाने की बात की थी तब भी सेंट्रल गवर्नमेंट ने कहा था कि Supreme Court जो है वो एक कॉन्स्टिट्यूशनल मैंडेट को दरकिनार कर ध्यान नहीं दे रही। कॉन्स्टिट्यूशनल मैंडेट क्या है? आर्टिकल 124 का जो क्लॉज 3 है वो ये कहता है कि distinguished jurist को भी आप जजेस की तरह Supreme Court में अपॉइंट कर सकते हैं। तो एग्जैक्टली जैसे अभी हाल ही में आपने देखा कि नौ जजेस यहाँ पे अपॉइंट हुए, उसमें एक बहुत इंपॉर्टेंट एडवोकेट भी थे जिनको बार से बेंच पे लाया गया। जब मैं कहता हूँ बार से बेंच, इसका मतलब है कि एडवोकेट जब Supreme Court की बेंच पे बैठते हैं तो बार टू बेंच हो जाता है। तो यहाँ पे कहा जा रहा है कि नौ नए जजेस आए, हिस्टोरिक मूवमेंट था, लेकिन अभी भी उस हिस्टोरिक मूवमेंट के चलते कुछ चीज़ों में कोर्ट पीछे रह गया। अभी जैसे आपने देखा कि टिल डेट नौ ऐसे लॉयर्स हैं जिनको आप बेंच पे ला चुके हैं। जैसे कि अभी हमने पीवी नरसिम्हा जी, पी एस नरसिम्हा जी की काफ़ी बार हम चर्चा कर चुके हैं अलग अलग वीडियोस में। इसके अलावा आप देखेंगे सबसे पहले जस्टिस एस एम सीकरी थे, जस्टिस रॉय थे, justice Singh, justice Hegde, justice Nariman काफ़ी फेमस रहे हैं, अभी भी रिटायर हुए हैं, जस्टिस यू यू ललित अभी भी कोर्ट में है, नागेश्वर राव और जस्टिस इंदु मल्होत्रा ये भी अभी कोर्ट में सिटिंग जजेस हैं। अच्छा, ये लोग कौन थे? ये लोग थे एडवोकेट्स, ये लोग बार से बेंच पे आए थे। तो टेक्निकली स्पीकिंग आप कहेंगे कि ये जो जजेस हैं ये बार से बेंच पे आए हैं, इसका मतलब ये distinguished jurist की कैटेगरी में नहीं आते। तो हम देखेंगे कोई एमिनेंट या distinguished jurist अभी तक क्यों नहीं आया। पूरा वीडियो इसी पे है, चर्चा करेंगे कॉन्स्टिट्यूशन का कौन सा प्रोविजन है और क्यों Supreme Court अभी तक ऐसा नहीं पूरा कर पाया है। राजस्थान जुडिशरी के कोर्सेज हमारे पास अवेलेबल हैं, इनको आप परचेज कर सकते हैं। इसके अलावा बाकी जितने भी जुडिशियल एग्जाम्स हैं इन सब के कोर्सेज नीचे डिस्क्रिप्शन में दिए लिंक के थ्रू आप एक्सेस कर सकते हैं। studyiq पे विभिन्न माध्यमों से हमसे जुड़ सकते हैं। मेरे जितने भी वीडियोस आते हैं इन सबके पीडीएफ मेरे Telegram channel at the rate Kapil live से डाउनलोड कर सकते हैं। आप मुझे at the rate Kapil Sikka Twitter handle पे भी फॉलो कर सकते हैं। बात करते हैं पहले आर्टिकल 124 की। आर्टिकल 124 बहुत इंपॉर्टेंट है। क्यों इंपॉर्टेंट है? देखो, ये बात करता है कि Supreme Court में जजेस का अपॉइंटमेंट कैसे होगा। 124 क्लॉज ए की बात करें हम, 124 ए क्या कहता है कि कोई भी ऐसा पर्सन जो पाँच साल तक हाई कोर्ट में जज रहा है या दो से ज़्यादा कोर्ट्स में जज रहा है उसे आप Supreme Court में जज बना सकते हैं। तो ऐसे बहुत सारे जजेस हैं, आप देखेंगे इनफैक्ट सारे ही ऐसे जजेस हैं जो हाई कोर्ट से एलिवेट होके आए हैं। अभी भी आप देखेंगे जो नौ जजेस हैं उसमें से आठ जजेस हाई कोर्ट से ही एलिवेटेड हैं। इसके अलावा कोई एडवोकेट जिसने हाई कोर्ट में दस साल काम किया हुआ या दो हाई कोर्ट्स में दस साल के लगभग काम है, जैसे अभी हमने देखा एक एडवोकेट भी आए हैं, तो ये दोनों कैटेगरी तो फुलफिल हो रही हैं। बात करते हैं 124 सी की।
ये एक बड़ी दिक्कत हो जाती है। लिखा गया था कॉन्स्टिट्यूशन में कि in the opinion of the president a distinguished jurist. लोग कंफ्यूज जाते हैं, लोग कहते हैं अरे जस्टिस नरीमन भी तो distinguished jurist थे, जस्टिस सीकरी भी तो distinguished jurist थे। आज हम समझेंगे एग्जैक्टली ये distinguished jurist जो हैं वो क्यों नहीं थे और क्या एग्जैक्टली इसका मीनिंग है। अगर आप वेस्टर्न लॉ को समझे, अगर आप वेस्टर्न काउंटर पार्ट को अपने देखें तो टर्म जो distinguished jurist है ये कहीं मेंशन नहीं है कॉन्स्टिट्यूशन में। इसी के चलते कई बार हमें ऐसा लगता है कि जो जजेस अपॉइंट किए गए हैं कोर्ट के बाहर से जो एडवोकेट्स आए हैं वो distinguished jurist हैं। लेकिन अगर आप बात करें कैम्ब्रिज लॉ डिक्शनरी की तो वो ये कहती है कोई भी लॉ का एमिनेंट प्रोफेसर, ऐसा पर्सन जिसको लॉ का ज्ञान हो, जो थ्योरी लॉ की पढ़ाता हो, हाई क्वालिटी टीचिंग में इन्वॉल्व हो, रिसर्च करता हो लॉ पे, एकेडमिक राइटिंग्स करता हो, उसको जुडिशियल एडजुडिकेशन की समझ हो, मतलब वो लॉ के बारे में जानता हो, पब्लिक डिस्कोर्स में लॉ की बात करता हो, लेकिन कभी लॉ प्रैक्टिस नहीं किया हो। देखो लॉ प्रैक्टिशनर और एमिनेंट jurist का यही, distinguished jurist का यही फर्क है। जब मैं टर्म कर, यूज़ करता हूँ लॉ प्रैक्टिशनर, मतलब ऐसा पर्सन जिस पे लीगल डिग्री है और वो लॉ को प्रैक्टिस भी करता है, वो एडवोकेट है, वो जज है। लेकिन जब मैं बात करता हूँ distinguished jurist की, तो ऐसा पर्सन जिसे लॉ का अच्छा ज्ञान है, थियोरेटिकली वो उसका लॉ स्ट्रॉन्ग है, वो लॉ का प्रोफेसर रहा है, लेकिन प्रैक्टिस नहीं करता, पढ़ाता है बस। तो यही है टर्म यहाँ पे distinguished jurist. अभी भी क्लियर नहीं हुआ तो चलो कॉन्स्टिट्यूशनल असेंबली डिबेट्स की बात करते हैं। कॉन्स्टिट्यूशनल असेंबली डिबेट्स में जब आर्टिकल 124 लिखा जा रहा था तो वहाँ पे जो कामत साहब थे उनका ये कहना था कि देखो डाइवर्सिटी जो है जुडिशियल अपॉइंटमेंट्स में होनी चाहिए, हमें अलग अलग लोगों को यहाँ पे लाना चाहिए, अलग अलग कैटेगरीज से लोग आने चाहिए, अलग अलग कास्ट सिस्टम से लोग आने चाहिए, अलग अलग प्रांतों से लोग आने चाहिए, ठीक है। तो इससे क्या है, क्योंकि भारत एक डाइवर्स नेशन है तो Supreme Court में उस डाइवर्सिटी को अकोमोडेट करना काफ़ी नेसेसरी है। अब ये चीज़ें हमने कहाँ से देखी? हमने भी इंटरनेशनल प्रैक्टिस से देखी। भारत के पास अपना कुछ नहीं था, हमने काफ़ी चीज़ें बाहर से ली हैं। जब हम बात करते हैं कॉन्स्टिट्यूशन की तो हमने देखा कि अच्छा वेस्टर्न में, वेस्ट में ऐसा किया जाता है, हमने देखा यूरोप में ऐसा किया जाता है, हमने देखा यूके में ऐसा किया जाता है। तो हमें लगा कि हमें भी ऐसे प्रोफेसर्स की ज़रूरत है जिनको लॉ का काफ़ी अच्छा ज्ञान हो और वो जुडिशियल एडजुडिकेशन भी कर सकें। और इसी के चलते एच वी कामत साहब ने एक अमेंडमेंट पास किया 124 में। उन्होंने कहा कि दो कैटेगरी तो आप डाल चुके हैं, एक कैटेगरी की हाई कोर्ट से कोई जज एलिवेट होकर Supreme Court पहुंचा है, दूसरी कैटेगरी हाई कोर्ट का कोई एडवोकेट Supreme Court का कोई एडवोकेट कोर्ट पहुंचा है, तीसरी कैटेगरी और ऐड कर दो, एक distinguished jurist भी कोर्ट में अपॉइंट हो सके एज अ जज। तो हरि विष्णु कामत साहब ने कहा कि देखो बहुत ज़रूरी है distinguished jurist यहाँ पे होना। अच्छा, क्यों ऐसा सोचा गया? क्योंकि हमने कुछ वेस्टर्न जजेस को देखा जो बहुत अच्छा काम कर रहे थे और वो distinguished jurist थे, मतलब वो एडवोकेट्स नहीं थे, वो लॉ के प्रोफेसर्स थे और उनको भी अपनी अपनी कंट्री में Supreme Court में रखा गया था। जैसे हम बात करें प्रोफेसर फेलिक्स फ्रैंकफर्टर की, काफ़ी इंपॉर्टेंट पर्सनालिटी हैं। आपके कॉन्स्टिट्यूशन का आर्टिकल 21 इन्हीं की सलाह और कंसल्टेशन से डिज़ाइन किया गया था। इन्हें जो अमेरिका के प्रेसिडेंट हैं उन्होंने इनको अपॉइंट किया यूएस के Supreme Court में। ये हार्वर्ड में लॉ पढ़ाते थे और इनको Supreme Court में लाया गया। इसके अलावा हम बात करें जस्टिस कैनेडी की, ये भी यूएस के Supreme Court में काफ़ी लंबे समय से रहे। आपको याद होगा जस्टिस रुथ बेडर गिन्सबर्ग, जिनकी अभी हाल ही में सितंबर 2020 में डेथ हुई और काफ़ी फेमस Supreme Court की जज रह चुकी हैं। कहा जाता है there is no truth without Ruth, तो काफ़ी काफ़ी अच्छी जज थी ये। ये भी एक लॉ प्रोफेसर थी कोलंबिया में और अपनी वास्ट कोलंबिया लॉ स्कूल की नॉलेज को ये लेके Supreme Court पहुंची। पहले हाई कोर्ट पहुंची, Supreme Court पहुंची। तो कहा जाता है कि इनका यूएस की जुडिशरी में काफ़ी अच्छा योगदान रहा है। प्रोफेसर डाइटर ग्रेम हम देखेंगे हम्बोल्ट यूनिवर्सिटी जर्मनी में पढ़ाते थे, ये भी जर्मनी के Supreme Court में बैठे लंबे समय तक। एंड्रयू बरो बैठे, काफ़ी फेमस जजेस हैं। तो मतलब आइडिया ये है कि ऐसे लॉ के प्रोफेसर्स जो लॉ पढ़ाते आ रहे हैं, हमारे देश में भी नेशनल लॉ यूनिवर्सिटी है, वहाँ पे भी बहुत अच्छे अच्छे प्रोफेसर्स हैं, डीन हैं, जिनको आप Supreme Court में जज की तरह ला सकते हैं। तो यहाँ पे यही कहा जाता है कि भारत को भी एक इंडियन फ्रैंकफर्टर की ज़रूरत है। जैसे फेलिक्स फ्रैंकफर्टर यूएस में थे, काफ़ी इंपॉर्टेंट जज बने, लीगल बैकग्राउंड के थे बट लॉ प्रैक्टिस नहीं करते थे, फिर भी उनको जज बनाया गया। तो ऐसे जजेस इंडिया में भी होने चाहिए क्योंकि इनको भी लॉ का अच्छा ज्ञान है। तो कहा जाता है कि कोई भी ऐसा टीचर, कोई भी ऐसा लॉ प्रोफेसर जिसे अच्छा एक्सपीरियंस हो, जिसके पास लीगल प्रपोजिशन डेवलप करने की नॉलेज हो, वो केस लॉज को एग्जामिन करता हो और ऐसा लॉ प्रोफेसर करते ही और थ्योरी उसकी स्ट्रांग हो, मतलब अच्छा कोई लॉ का प्रोफेसर हो तो उसको आप Supreme Court में जज बना सकते हैं। प्रोफेसर उपेंद्र बख्शी का आपने नाम सुना होगा अगर आप लॉ के स्टूडेंट हैं, तो उन्होंने भी कहा कि देखो अब मेरा तो यही मानना है कि 67 ईयर्स से, उन्होंने 2014 में कहा था कि 67 ईयर्स से हम वेट कर रहे हैं एक, एक, एक distinguished jurist जो है वो कोर्ट पहुंचे, बट ऐसा हुआ नहीं है। तो अब मैंने तो ऐसा सोचना ही छोड़ दिया कि ऐसा कोई पर्सन अब वहाँ पहुंचेगा। तो यहाँ पे फिर से बार बार बात उठाई जाती है कि एक distinguished jurist को Supreme Court में पहुँचना चाहिए। अच्छा, एक बात और है, ये आर्टिकल 124 में लिखा है, क्या हाई कोर्ट के लिए भी ऐसा प्रोविजन है? देखो, ओरिजिनल कॉन्स्टिट्यूशन में हाई कोर्ट के लिए ऐसा कोई प्रोविजन नहीं था, लेकिन इंदिरा गांधी गवर्नमेंट को लगा कि हाई कोर्ट में भी ऐसा प्रोविजन होना चाहिए, तो उन्होंने फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट से term distinguished jurist high court वाले चैप्टर यानी 217 आर्टिकल में भी ऐड कराया, लेकिन उसको फोर्टी फोर्थ अमेंडमेंट से डिलीट कर दिया गया। तो अभी आप ये मान के चलिए सिर्फ Supreme Court ऑफ इंडिया में ही ऐसा प्रोविजन है कि एक पर्सन जो है वो, मतलब आप एक जज जो है distinguished jurist को भी ला सकते हैं, एक दो तीन जितने भी प्रेसिडेंट को लगे distinguished jurist हैं। अब बात होती है बाकी कंट्रीज़ का क्या चल रहा है। देखो, जैसा मैंने आपको बताया कि यूएस में कोई भी स्पेसिफिक क्वालिफिकेशन की ज़रूरत नहीं है, जैसे हम यहाँ पे हमारे यहाँ आर्टिकल 124 है, वहाँ ऐसा कुछ नहीं है। प्रेसिडेंट को जो लग, पर्सन लगता है कि उसको लॉ की अच्छी नॉलेज है, उसका प्रोफेशन है लॉ को लेके, या फिर वो, वो उसके पास इस तरह की नॉलेज है, तो उनको वहाँ पे लाया जा सकता है। और इनफैक्ट यूएस में तो ये भी कहा जाता है कि वो लॉ ग्रेजुएट नहीं भी है तब भी उनको जज बनाया जा सकता है। यूके में भी इस तरह के जो ऑफिसेज हैं वो आप देखेंगे कि इंपॉर्टेंट पर्सनालिटीज़ को वहाँ एलिवेट किया जा सकता है। रशिया में भी इस तरह के प्रोविजंस हैं। न्यूजीलैंड में भी प्रैक्टिसिंग बैरिस्टर्स को आप जज बना सकते हैं। पाकिस्तान में सिर्फ लॉयर ही जज बन सकते हैं, पाकिस्तान बांग्लादेश की बात अलग है। अच्छा, इसके अलावा बहुत सारे कंट्रीज ऐसी भी हैं जहाँ के कॉन्स्टिट्यूशन कहते हैं कि एकेडमिशियंस, मतलब लॉ के टीचर्स भी जज बने, तो केन्या, अल्जीरिया, स्पेन, थाईलैंड, आप देखेंगे जितनी प्रोग्रेसिव कंट्रीज हैं वहाँ पे, इटली, यहाँ पे पोर्तुगल जैसी कंट्रीज़ में, म्यांमार जैसी कंट्रीज़ में इन प्रोफेसर्स को आप जज बना सकते हैं। अच्छा, इंडिया में ऐसा क्यों नहीं हो रहा, इसको लेकर ना सरकार काफ़ी नाराज़ थी। सरकार इसलिए एनजेसी लाना चाहती थी। सरकार को लगता था जब से कॉलेजियम सिस्टम आया है, जजेस जो हैं वो अपने ही फ्रेटर्निटी के लोगों को एलिवेट करते रहते हैं। मतलब कोई उनका फेवरेट लॉयर है, एडवोकेट है, Supreme Court में रजिस्टर्ड है, एडवोकेट ऑन रिकॉर्ड है, हाई कोर्ट का एडवोकेट ऑन रिकॉर्ड है, उठा के उनको जज बना दीजिए, उनको आप जज की तरह एलिवेट कर दीजिए। तो ऐसे में जो distinguished jurist वाली वो कभी आ नहीं पाती। Supreme Court कभी भी distinguished jurist को या Supreme Court के जो जजेस हैं वो distinguished jurist को प्रेफर नहीं करते। वो कहते हैं यार ये तो अपनी फ्रेटर्निटी के नहीं है। इसलिए गवर्नमेंट चाहती थी कि कॉन्स्टिट्यूशनल मैंडेट को पूरा करें, हम 124 के वन के सी को पूरा करें, तो इसके लिए हमें क्या करना है, हमें एनजेसी लाना पड़ेगा। इसलिए गवर्नमेंट एनसी एनजेसी लाने में काफ़ी कीन थी। गवर्नमेंट को लग रहा था कि एक हिस्टोरिक अंडर रिप्रेजेंटेशन है distinguished jurist की देश में, मतलब ऐसे बहुत सारे फ्रेटर्निटी के जजेस हैं, ऐसे बहुत सारे प्रांतों के हम कहेंगे एरियाज के, ऐसे बहुत सारे स्टेट्स के जजेस हैं जिनका एडिक्वेट रिप्रेजेंटेशन नहीं है हाई Supreme Court में। तो चलिए हम एनजेसी लेके आते हैं। एनजेसी क्या करेगा, कॉन्स्टिट्यूशनल मैंडेट को पूरा करेगा। जैसा कॉन्स्टिट्यूशन में लिखा है जज के अपॉइंट करने का तरीका, वैसे ही एनजेसी करेगा। पर आपको भी पता है 99 अमेंडमेंट था, 2014 में आया, Supreme Court ने उसको स्ट्राइक डाउन कर दिया 2015 में, और तब से फिर से कॉलेजियम सिस्टम जो है रीस्टार्ट हो गया। यानी जो कॉलेजियम सिस्टम Supreme Court ने 91 92 से स्टैब्लिश किया था, वो आज तक लगभग पिछले 30 साल से उसी तरह से यहाँ पे जो अपॉइंटमेंट्स है की जा रही हैं। अब अगर एनजेसी आ जाता है तो सीजीआई का भी एक इंपॉर्टेंट रोल होगा जजेस को अपॉइंट करने में, सीनियर मोस्ट जजेस का इंपॉर्टेंट रोल होगा, लॉ मिनिस्ट्री का, जस्टिस मिनिस्टर का, एग्जीक्यूटिव्स का भी इंपॉर्टेंट रोल होगा। दो एमिनेंट पर्सन्स भी आपके प्रेसिडेंट की तरफ से बिठाए जाएंगे यहाँ पे, जिसमें आप देखेंगे prime minister, leader of opposition भी आ, बता पाएंगे कि कौन पर्सन है वो एमिनेंट, कौन ऐसा पर्सन है जिसे आप एमिनेंट पर्सन बोल के एनजेसी में बिठा सकते हैं। लेकिन क्योंकि एनजेसी का सपना पूरा नहीं हुआ, ये सपना सपना रह गया, तो अभी भी हम हम हमारे हम अपेक्षित हैं, हमें ऐसा लगता है कि Supreme Court अभी भी इन जजेस को शायद, मतलब distinguished jurist को शायद Supreme Court आने वाले समय में कंसिडर करे। जैसा कि हमने देखा कि रिसेंटली एक चीज़ तो श्योर हो गई है कि हाँ, एक महीने के लिए सही एक पहली वुमेन चीफ जस्टिस इंडिया को मिलेंगी। तो मे भी हो सकता है आपको आने वाले एक डिकेड में distinguished jurist भी Supreme Court में आते दिखें। तो आशा करता हूँ आपको क्लैरिटी आ गई होगी कि distinguished jurist कौन होते हैं। अब आप कंफ्यूज नहीं होगे कि एडवोकेट को ही अगर हमने जस्टिस नरीमन को जज बना दिया है तो वो distinguished jurist थे, ऐसा बिल्कुल नहीं है। वो एक एडवोकेट थे, बार से बेंच पे पहुंचे। जब हम बात करेंगे distinguished jurist की तो हम हमेशा याद रखेंगे कि कोई भी लॉ प्रोफेसर जो देश का एक इंपॉर्टेंट या बहुत फेमस लॉ प्रोफेसर रहा हो, जिस दिन वो जज बन जाएगा तो हम कहेंगे हाँ, हमारा ये कॉन्स्टिट्यूशनल मैंडेट पूरा हो गया कि कोई distinguished jurist Supreme Court का जज बन चुका है। तो आशा करता हूँ टॉपिक आपको समझ में आएगा। इस तरह के बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक्स में लाता रहूँगा, जुड़े रहिए हमारे साथ। मिलते हैं अगले ऐसे की सेशन में, तब तक के लिए good bye, take care and God bless you all.